खुद ही को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे, बता तेरी रजा क्या है। 2023 इंटरमीडिएट यूपी बोर्ड का रिजल्ट निकल चुका है। इस समय मेधावी छात्रों के पास मैं जा रहा हूँ, उसी क्रम में इस समय मैं हूँ कनौसा कॉन्वेंट की बच्ची ने टॉप किया है, सातवीं रैंक लाई है और इसका साइंस साइड से नाम है दिया, इसका नाम है दिया लक्ष्मी प्रजापति। और नाम में ही पहले जादू है, नाम के पहले एक इतिहास जुड़ा होता है किसी का, और अब माँ बाप की जन आकांक्षाएँ भी जुड़ी, उसकी आकांक्षाएँ भी जुड़ी होती हैं। सबसे पहले ढेर सारी शुभकामनाएं बेटा इस शानदार सफलता के लिए तुम।
Thank you sir.
ठीक, तुम्हारा नाम दिया, ये जो है नाम दिया लक्ष्मी प्रजापति, इस नाम के पीछे क्या राज है?
सर जब दिया मिर्ज़ा मिस यूनिवर्स बनी थी तो वो बहुत पॉपुलर थी और उनका फेस मेरा, उनसे फेस मेरा बहुत मिलता था तो मेरी दीदी ने उन्हीं का नाम लेके मेरा नाम रख दिया।
जो उधर देखो, हाँ जी, हम्म।
और लक्ष्मी मेरी दादी का नाम है, जो कि मेरे पेरेंट्स ने रखा है।
हम्म हम्म। हम्म।
और तो वो चाहते हैं कि दादी का नाम हमेशा रहे हम लोग के साथ जब तक हम लोग रहें और और उन जो वो सक्सेस हम लोग को दुआएँ देती हैं वो हम लोग को मतलब मिले, बस यही हम लोग चाहते हैं, इसीलिए नाम रखा गया।
हम्म हम्म हम्म। जी जी, कितना संस्कारिक परिवार है कि कम से कम दादी का नाम यहाँ लोग फ़ोटो हटा देते हैं उसके बाद जाने के बाद, लेकिन बड़ी खुशी की बात है बेटा। ये बताइए, आप अपनी सफलता का श्रेय किसको देना चाहेंगे, अपनी सक्सेस का?
अ, सभी टीचर्स को देना चाहेंगे सबसे पहले, क्योंकि वही साल भर सपोर्ट करते हैं, सारे क्वेश्चंस वगैरह वही बताते हैं।
हम्म।
पेरेंट्स को देंगे, किसी चीज़ की कमी नहीं होती थी और सबको देंगे।
जी। हम्म। आप साइंस से हैं, वो भी पीसीएम लिया है, आप आगे क्या बनना चाहेंगे?
जी। जी सर। आगे मुझे कोडर बनना है और अ, मुझे कोडिंग के स्ट्रीम में ही आगे बढ़ना है और मुझे कोडिंग का बचपन से ही बहुत शौक़ था, इसलिए मैंने नाइन्थ टेंथ में कंप्यूटर ही लिया था।
जी जी। हम्म, कोडिंग थोड़ा डिफाइन कर दीजिए, लोग अभी जो, जो हमारे नए दर्शक जो देख रहे हैं को उसके बारे में जान नहीं पा रहे हैं, कोडिंग के बाद क्या होता है?
कोडिंग बेसिकली हर स्ट्रीम में यूज़फुल होता है, जैसे कि कोई भी हो, रोबोटिक्स हो, मैकेनिक्स हो, कंप्यूटर साइंस हो, तो लोग उसमें अभी ये नया आया है और मेरी रुचि इसमें बहुत ज़्यादा ही बढ़ रही है और लोग इसको अपनाएँ।
हाँ। जी जी जी। हम्म हम्म।
अब कंप्यूटर का ज़माना आ गया है और सब लोग अभी कंप्यूटर तो बंद होने वाला नहीं है।
हम्म। जी जी जी, बढ़ता ही जाएगा।
जी सर, तो मुझे उसी का ही बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है और मैंने नाइन्थ टेंथ में भी कंप्यूटर लिया और हमारे टीचर्स हमें लोग को बहुत ज़्यादा मोटिवेट करती थी इस स्ट्रीम के बारे में, ताकि ये स्ट्रीम हर बच्चा ऑप्ट करे और अच्छे से अच्छे वो सक्सेसफुल बन सके।
हम्म। बीटेक करेंगे इसके बाद आप?
जी सर।
जी। अच्छा ये बताओ, एक कोई सब्जेक्ट ऐसा बताइए इंटरमीडिएट में जिसने आपको परेशान किया, आपको पढ़ने में थोड़ा दिक्कत हुई?
हिंदी और इंग्लिश।
हिंदी और इंग्लिश दोनों, तो इन दोनों की तैयारी कैसे की आपने?
जी सर। हिंदी और इंग्लिश बेसिकली जो स्कूल टीचर्स पढ़ाते थे और जो गाइड करते थे वो कहते थे कि ये हमारी मार्क्स तो हमें देता ही है, लेकिन जो हमारी रैंक बनती है वो हिंदी और इंग्लिश से बनती है।
हम्म। जी जी जी।
और यही मार्क्स हम लोग को जो है टॉप करवाता है। तो वो लोग हमें शुरू से ही गाइड करते थे और हमेशा बोलते थे कि आप हिंदी और इंग्लिश पे पूरा ध्यान दें, क्योंकि सारे बच्चे फिज़िक्स केमिस्ट्री मैथ्स पे उनका ध्यान होता था, तो हिंदी और इंग्लिश पे ज़्यादा बच्चे ध्यान नहीं देते थे।
हम्म। हम्म।
और आजकल तो हिंदी तो कोई पढ़ना भी नहीं चाहता है, इसीलिए उसी पे ज़्यादा क्योंकि सर आजकल सब कुछ जो है इंटरनेट का ज़माना आ गया है, सब कुछ इंग्लिश में हो गया है, तो हिंदी और इंग्लिश में बहुत कम ध्यान हो गया।
क्यों नहीं चाहता बेटा? हम्म। जी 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 जी। हम्म।
तो हम लोग की टीचर्स बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं कि बच्चों की जो मातृभाषा है हिंदी, उस पर उनका बहुत अच्छे से ध्यान हो।
जी जी। जी ठीक है। अच्छा ये बताइए कि आप कोचिंग के बारे में क्या सोचती हैं? जैसे आजकल ट्रेंड चल रहा है ट्यूशन का, उसके बारे में क्या कहना है आपका?
कोचिंग बेसिकली उन बच्चों के लिए होता है जो कि बहुत वीक होते हैं।
हम्म हम्म।
और मैंने भी कोचिंग करी थी, ऐसा नहीं है कि मैंने कोचिंग नहीं करी थी।
जी जी।
और सब बच्चे कोचिंग कहीं ना कहीं तो कर पढ़ते हैं। आजकल यूट्यूब है, ऑनलाइन है, कोई ना कोई किसी टीचर से जुड़ा हुआ है, चाहे वो ऑनलाइन हो चाहे ऑफलाइन हो।
जी जी।
टीचर का बेसिकली ये होता है कि जो हमें स्कूल में पढ़ाया जाता है वो तो बहुत अच्छा होता है, लेकिन हमें साथ साथ आगे के कंपटीशन की भी तैयारी करनी होती है, तो इसलिए हम लोग कोचिंग ज्वाइन करते हैं।
हम्म।
और कोचिंग से बेसिकली जो हमारे हम ट्वेल्थ से तुरंत निकलते हैं तो हमारा टाइम जो बच जाए प्रिपरेशन में वो हमारा इलेवेंथ और ट्वेल्थ के साथ होता रहे, इसीलिए हम लोग कोचिंग ज्वाइन करते हैं।
हम्म।
और मैंने भी विक्रम क्लासेस ज्वाइन करी थी।
अच्छा अच्छा ठीक। बेटा ये बताओ कि आप यूट्यूब और सोशल मीडिया का बहुत बड़ा इस समय रोल चल रहा है, इससे कहीं कोऑपरेट किया आपको?
सर बेसिकली टीचर्स तो बहुत मना करते थे, क्योंकि आजकल बच्चों में कुछ ढूँढने की और इमेजिनेशन की जो उनके अंदर पावर है बहुत कम हो रही है। कहीं भी उनको डाउट होता है तुरंत गूगल कर लेते हैं।
हम्म। हम्म।
तो टीचर्स मना करते थे और बोलते थे कि आप खुद से ढूंढिए, दो तीन बुक को ढूंढिए, जब आप खुद का दिमाग लगाएंगे तो वो आपका काम आएगा, क्योंकि एग्ज़ाम में आ, कोई गूगल आपको बताने नहीं आएगा, आपको आपकी मेहनत काम आएगी, जो आपने साल भर ढूंढा है, प्रैक्टिस कितनी करी है क्वेश्चंस की, वो सब काम आएगा।
हम्म। हम्म हम्म। देखिए वे आप क्या मानती हैं कि क्या भ्रमित करने वाली, बहुत कंफ्यूज करने वाली मैटर है आपके इस पर यूट्यूब पे?
नहीं, ऐसी बात नहीं है। जैसे कि जो बच्चा डिसिप्लिन्ड है, जिसको पता है कि मुझे क्या करना है, मुझे कैसे किसी चीज़ का यूज़ करना है, हम गूगल को यूज़ करते हैं, गूगल हमें ना यूज़ करे, वो चीज़ होनी चाहिए।
हम्म। हम्म। जी जी, करेक्ट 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 जी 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 जी।
वो उस चीज़ पे ध्यान होना चाहिए, क्योंकि आजकल लोग इतना ज़्यादा इन्फ्लुएंस हो गए हैं सोशल मीडिया पे, और उन वो हर चीज़ ढूंढनी होती है, वो तुरंत सोशल मीडिया पे जाते हैं और किसी से भी आजकल कोई भी बात कर लेता है ईज़िली, तो वो सब थोड़ा सा डिस्ट्रैक्ट करता है, लेकिन उससे थोड़ा बचना भी चाहिए।
जी जी। हम्म जी जी।
अब जो डिसिप्लिन्ड है वो उसको मैनेज कर लेगा, और जो डिसिप्लिन नहीं है उसको थोड़ा सा लेबोर करना पड़ेगा।
हम्म। अच्छा, आपका इसके अलावा भी कोई इंटरेस्ट है पढ़ाई के अलावा?
आ, जी मुझे कोडिंग का बहुत शौक़ है। मैं जैसे कि कभी कभी होता था कि मैं क्वेश्चंस वगैरह लगा के बहुत ज़्यादा हो जाता था कभी कभी रेस्ट के लिए मैं कोडिंग करती थी, प्रोग्राम्स वगैरह बनाती थी और बहुत सारे मतलब कि जैसे अब आप कोई प्रोग्राम बना रहे हो, कंप्यूटर उसको एक्सेप्ट करे तो बहुत ऐसी खुशी होती थी कि हम कोई चीज़ बना रहे हैं और कंप्यूटर उसको एक्सेप्ट कर रहा है।
हम्म हम्म अच्छा अच्छा। आप मैसेज कर, कर, कर दीजिए जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं 2024 के लिए।
यही है कि जिस भी टीचर से पढ़े उस पर ब्लाइंडली फॉलो करें, एकदम आँख बंद करके। आप अगर एंड तक आते आते कहीं ना कहीं आपका अच्छा ही रिज़ल्ट आएगा। अगर आप साल भर ने इतनी मेहनत करी है और आखिरी में आखिरी तक अगर आप किसी टीचर की बात को फॉलो करते हैं, उसकी छोटी सी छोटी बात भी, तो आप बहुत अच्छा आपका स्कोर आएगा।
ठीक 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 बेटा, ढेर सारी शुभकामना, निरंतर आगे बढ़ती जाओ, गॉड ब्लेस you. आपकी मम्मी बैठी हैं, जरा बात करना चाहेंगे। आपका नाम क्या मैडम?
ममता रानी प्रजापति।
ये बताइए कि आप एक महिला हैं और आजकल अभी देखिए पचहत्तर वर्ष हो गए आज़ादी को, लड़कियों की स्थिति भी उतनी बदल नहीं पाई है, अभी उनके बारे में लोगों के अंदर भ्रांतियां हैं, तो आपको क्या कहना है उनके बारे में? जो माँ के लिए एक मैसेज दे दीजिए जो आजकल की माँ है।
सर ये तो यही है कि लड़कियों को अपने खूब शिक्षित करें और पढ़ाई में आगे बढ़ाएँ। तो ये है कि जितना शिक्षित होंगी लड़कियाँ वो अपना भविष्य खुद बदल लेंगी।
जी जी।
और जितना मतलब शिक्षा के क्षेत्र में वो आगे बढ़ेंगी, नौकरियाँ पाएँगी और उनसे मतलब उनका भविष्य भी उज्ज्वल होगा। तो इसलिए।
आप ये बताएं कि जैसे पापा तो हमेशा पैसे के चक्कर में लगे रहते हैं, घर में रोल जो माँ का होता है मेन, उस पेरेंटिंग को कैसे किया आपने?
सर बस इन लोगों का खाना पीना, घर का सारा काम है वो तो मैनेज हो ही जाता है, वो हम अपना अपने तरीके से कर लेते हैं। बाकी मेन रूटीन है सुबह उठाना, इन लोगों को नहला के अपना फिर अपना ब्रेकफास्ट वगैरह करती हैं, फिर पढ़ाई में लग जाती हैं।
बोलिए। और छोटू कैसा लग रहा तुम्हें? दीदी हैं?
सही लग सही लग रहा है।
अच्छा, बदमाशी से चलती रहेगी कि रुकेगी?
नहीं तो नहीं।
हम्म? अच्छा अच्छा, तुम भी पढ़ाई करोगे दीदी की तरह?
हाँ। हाँ।
अच्छा ठीक है।
क्या बनोगे?
क्या बनोगे?
डॉक्टर।
डॉक्टर? डॉक्टर क्यों? क्या अच्छा लगता है डॉक्टर को?
डॉक्टर ही जो भी जो भी तबीयत खराब है ना वो
हैं?
उसे ठीक कर देंगे।
वो तो ठीक हो जाएगा।
अच्छा ठीक ठीक ठीक। आप पापा जी से बात करेंगे। आपका शुभ नाम सर बताएं।
सर मेरा नाम रवि चक्रवाल प्रजापति है।
हैं?
रवि चक्रवाल प्रजापति है सर।
आपके यहाँ पे देखें नाम का बहुत बड़ा रोल है आपके फैमिली में। नाम का मैं देख रहा हूँ दो दो तीन ना, नाम उसमें गुथे रहते हैं। इस इसके पीछे क्या रीजन है, आपकी क्या सोच है?
सर देखिए, हमारा ये मानना है कि जो माता पिता का आशीर्वाद होता है वो एक पीढ़ी से दर पीढ़ी चढ़ा करता है।
हाँ, हाँ।
मेरी दो बेटियां हैं, मैंने दोनों बेटियों के नाम में लक्ष्मी लगा रखा है क्योंकि लक्ष्मी मेरी माता जी का नाम है।
जी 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 जी।
ठीक है, हमारा ये मानना है कि जब तक का मेरी बेटियां जीवित रहेंगी वो हमारे माता पिता का आशीर्वाद जो है उन पे बना रहेगा, उन पे कोई भी बला आएगी तो वो अपने ऊपर ले लेंगी, हम हमारे बच्चों को उससे बचा करके रखेंगी।
क्या बात है, क्या बात। जी जी जी।
इसलिए मैंने अपनी बच्चियों का नाम अपने माता के नाम पे रखा हुआ है। उन्हीं की अनुकंपा से, उन्हीं की कृपा से आज हमारी बच्ची ने फैज़ाबाद का नाम रोशन किया है और ज़िले का नाम रोशन किया है।
ये बताइए, आप तो मेडिकल लाइन में हैं, बच्ची कोडिंग कर, करना चाह रही है, आप क्यों अपनी लाइन में क्यों नहीं ले गए?
जी।
क्योंकि हेल्थ हेल्थ सेक्टर तो बहुत अच्छा है इस समय।
सबसे बड़ी बात गार्जियन एक मिस्टेक करता है कि जब बच्चा पैदा होता है तो वो अपने दिमाग में ये बैठा लेता है कि हमें अपने बच्चे को डॉक्टर बनाना है, इंजीनियर बनाना है, यूपीएससी बनाना है। जबकि ये देखना चाहिए सचिन तेंदुलकर जो कि हाई स्कूल का हाई स्कूल फेलियर था, लेकिन उसने अपने वर्ल्ड में उसने अपना डंका बजवाया।
जी जी जी।
तो बच्चे की जिधर रुचि हो, गार्जियन का ये फ़र्ज़ बनता है कि उनको अपनी तरफ से कोई प्रेशर न दे। जिधर वो पानी का बहाव है वो तो वो जिधर बहना चाहता है उसी बहाव में जाए, बस उन पर पैनी निगाह रखे कि वो नदी जो है हमारी किसी कोई दूसरे रूट में तो डाइवर्ट नहीं हो रही है।
जी जी।
ये चीज़ रखना चाहिए। किसी बच्चे के ऊपर प्रेशर दे करके पढ़ाई का बोझ नहीं डालना चाहिए। उसको जितने जिस जिस फील्ड में जाए, ऐसा नहीं है कि हमारे जो हिंदी वर्ग हो गया या कॉमर्स वर्ग हो गया या साइंस वर्ग हो गया, सभी सब्जेक्ट अच्छे होते हैं, कोई सब्जेक्ट नहीं बुरे होते हैं। आप जिस क्षेत्र में जा रहे हैं उसमें अपने माता पिता का, अपने समाज का नाम रोशन करें।
एक संस्कारिक परिवार, यहाँ पर आधुनिकता को तो इन लोगों ने आत्मसात किया ही है, मॉडर्निटी तो दिखाई ही देती है, लेकिन संस्कार भी यहाँ मायने रखते हैं। वही है कि जड़ को अगर हम पकड़ के नहीं चलेंगे तो आगे उखड़ जाएंगे। इसलिए आज के ज़रूरी है कि आधुनिकता को, मॉडर्निटी को हम तो आत्मसात करें, उसको तो ग्रैप्स करें, लेकिन अपनी जड़ को मजबूत रखना चाहिए। ढेर सारी शुभकामना बेटा आपको, आशीर्वाद, आप निरंतर आगे बढ़ती रहे। एक बार फिर आपको गॉड ब्लेस you.
एक बात सर मैं और कहना
हाँ,
Thank you sir.
चाहूँगा, मैं एक बात और कहना चाहूँगा कि जो बच्चे जो हाई स्कूल नाइन्थ से हाई स्कूल में गए हैं या हाई स्कूल पास करके इंटर में गए हैं, उनको अगर फ्यूचर में सक्सेस होना है तो वो दो चीज़ का बहुत अच्छा ध्यान रखें।
कुछ कहना चाह रहे हैं पापा जी? जी जी।
वो जितने रिलेशन होते हैं, खास करके नाना नानी, दादा दादी, बुआ खियाँ और मोहल्लेदारी, इन चीज़ों से बचें। ये दोनों तीनों चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो बच्चे के लिए बाधक बनती हैं। बच्चा मान लीजिए पढ़ाई कर रहा है और मध्यम वर्गीय पर जो परिवार होते हैं उनके पास ज़्यादा कमरे नहीं होते, ज़्यादा संसाधन नहीं होता है, तो वो ये लोग उसको डिस्टर्ब करते हैं, उसमें बच्चे को सफलता नहीं मिलती है। हमारा ये मानना है कि इंटर करने के बाद में अगर बच्चा तीन साल पूरा संन्यासी जीवन ले ले, सारे मीडिया से दूर हो जाए, फेसबुक या मोबाइल से दूर हो जाए, तो जो वो ठान रखा है सफलता उसके कदम चूमेगी। ये मेरा मानना है सर।
जैसा भैया ने कहा कि हमारे लिए कुछ छोड़ा नहीं कि लास्ट में कुछ मैसेज देने के लिए मैं कहूँ, कहा जाता है कि आप मैसेज दीजिए पेरेंट्स को, लेकिन शायद इन्होंने अपनी बात में ही सारी बात ख़त्म कर दी। एक बार फिर बहुत अच्छा परिवार, संस्कारी परिवार, बेटा ढेर सारी शुभकामना, आशीर्वाद आपकी तरफ से।
Thank you sir.